दोस्तों आज हम इस Home theater को repair करेंगे। छोटी सी वीडियो रहने वाली है, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दूंगा। Home theater repairing के बहुत सारी वीडियोज़ मैंने बना के आपको दी हैं, फिर भी आप उनसे सीख सकते हैं। इसमें जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी वो आपको बता दूंगा। इस Home theater में साउंड करकरा सा आ रहा है, बेकार सा साउंड आ रहा है और डिस्प्ले में लाइट नहीं आ पा रही है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको यहाँ पर क्लियरली बता देना चाहूँगा। स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पर सारे स्क्रू इसके खोल के रखे हुए हैं और यहाँ पर इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। अगर इसकी वायरिंग करना आपको नहीं आता है तो हम एक वीडियो कमेंट बॉक्स में दे देंगे, वहाँ पर आप उस वीडियो को देखकर वायरिंग करना सीख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो इसकी ए वाली आईसी का ये नीचे वाला पार्ट जला हुआ है, आप देख सकते हैं, ये देखिए। तो यहाँ पर साउंड ना आने का सबसे बड़ा कारण होता है आपकी आईसी का चला जाना। तो आईसी ही साउंड को बनाती है। इस Home theater में साउंड का जो भी प्रॉब्लम रहता है वो आईसी से रहता है। और एक वायर यहाँ से टूटा हुआ था जो कि ब्लूटूथ कार्ड से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर जो अड़हत्तर पाँच आईसी है उसके पास में ये वायर टूटा था, तो मैंने जैसे इस वायर को जोड़ा तो यहाँ पर सामने कार्ड तो चल गया, लेकिन जो उसमें साउंड का प्रॉब्लम है वो हमारे आईसी चेंज करने से ठीक हो जाएगा। इस वायर को भी जोड़ूंगा, साथ में आईसी वगैरह जो भी इसमें प्रॉब्लम रहेगा वो मैं चेंज कर दूंगा। इसमें देखिए जो बेस की आईसी है वो ठीक है, बाकी ये ये जो आईसी है एक साइड की जो लेफ्ट या राइट की उसमें प्रॉब्लम आ रही है। आईसी बहुत बेकार कंडीशन में है। तो यहाँ पर मैं आईसी को यहाँ पर बाहर निकाल लेता हूँ। तो देखिए इस आईसी को पहले ध्यान से देखिए। जब भी आईसी ख़राब होती है ना इस तरीके से, कोई कोई आईसी तो इस तरीके से गल जाती है, फट जाती है, और कोई कोई ऐसी इंटरनली ख़राब हो जाती है वो दिखती नहीं है। तो उसको आप एक बार ध्यान से देखें कि किस चैनल से आवाज़ नहीं आ रही है, तो उस आईसी को आपने खोल के चेंज कर लेना है। या तो आपको समझ में नहीं आ रहा तो तीनों आईसी चेंज कर लो, सिंपल सी बात है। आईसी ज़्यादा महंगी होती नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आईसी मैंने निकाल ली है और बहुत बुरी कंडीशन इस आईसी की हुई, यानी कि जल के ख़राब हो चुकी है। जब आईसी ख़राब हो जाती है ना तो सारे चैनल में प्रॉब्लम आने लगता है। तो यहाँ पर मैं वही डी बीस तीस से आईसी हमारे पास पड़ी है, ये हमने यहाँ पर इंस्टॉल करी है। बस सिंपल सी बात है। आज वीडियो मेरी फास्ट फॉरवर्ड में ही आपको दिखा रहा हूँ, एक हाथ से शूट कर रहा हूँ और एक हाथ से रिपेयरिंग कर रहा हूँ। तो ट्राइपॉड ना होने की वजह से शॉप में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, घर आके लाइव डबिंग नहीं कर पा रहा हूँ, घर आके ही डबिंग कर पाता हूँ। तो काफ़ी प्रॉब्लम्स का भी सामना करना पड़ रहा है शॉप में। फिर भी को, कोई कोई जो प्रॉब्लम होती है दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर रजिस्टर भी यहाँ पर जली हुई है। ये रजिस्टर जो है, जो स्पीकर, जो इसके सेटेलाइट स्पीकर होते हैं, उससे पहले रजिस्टर लगी होती है। और ये रजिस्टर यहाँ पर अगर दिखाऊं तो वैसे वैल्यू तो बता रही है। ये रजिस्टर अगर जल जाती है तो आप इसकी जगह पर टेन ओम्स की रजिस्टर लगा सकते हैं। टेन ओम्स की फ्यूजेबल रजिस्टर मत लगाइएगा, नॉर्मल जो रजिस्टर होती है वो वाली आप रजिस्टर लगाइएगा, ठीक है। इन रजिस्टर को भी मैं भी चेंज कर लूँगा। अगर आपके पास रजिस्टर नहीं है तो इन पॉइंट को शॉर्ट कर सकते हैं, बट रजिस्टर लगाएंगे तो बेटर आपको मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने आईसी चेंज कर ली और इसमें रजिस्टर चेंज कर लिया है, और वो जो तार टूटा था अड़हत्तर पाँच के बगल से वाइट कलर का, उसको भी मैंने लगा लिया है। अभी देखिए इसमें आ, बेस के स्पीकर से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, हो सकता है कुछ, हाँ यहाँ पर ये जो आ, बेस के स्पीकर की वायर है ये भी टूटी हुई थी इस पर। तो यहाँ पर जो आईसी है, जो बेस के स्पीकर के लिए लगी है, उसके दो पॉइंट्स यहाँ पर हैं। मैं आपको थोड़ा सा ना ध्यान से उस पॉइंट को दिखाने की कोशिश करता हूँ। बेस के स्पीकर का एक वायर ग्राउंड पे लग जाएगा और एक वायर यहाँ पर इस पॉइंट पे लग जाएगा। ये पॉइंट हमारा इस आईसी से कनेक्टेड है। ये ऊपर देखिए, ये बेस की आईसी है, इससे हमारा ये वायर कनेक्टेड है, यहाँ पर इस पॉइंट से कनेक्टेड है। तो यहाँ से देखेंगे तो ट्रैक करें तो जिस आईसी पे जा रहा है वही आईसी हमारे बेस को संभाल रही है। तो मैंने दोनों वायर कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर आप इसके साउंड को सुन सकते हैं। ये बेस के स्पीकर से साउंड आ रहा है।
Bluetooth mode.
अब हम इसके सैटेलाइट स्पीकर को चेक करेंगे। फिलहाल स्पीकर नहीं है तो एक नॉर्मल हम स्पीकर बनाए हुए हैं इसको चेक करने के लिए, तो अभी आपको चेक करवाते हैं।
FM mode. AX mode.
तो ये स्पीकर हमने इस तरीके से बनाया हुआ है। अब हम पहले आपको लेफ्ट का दिखाते हैं, ये रहा। अब इसके बाद हम इसको शिफ्ट करेंगे राइट पर।
FM mode.
तो टोटल मिला के एक बात की सौ बात की एक बात, जब भी स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रही है तो सिंपल सी बात है, आईसी आपने चेंज कर लेनी है।
AUX mode. Bluetooth mode.
अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कौन सी आईसी खराब है तो तीनों आईसी चेंज कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पचास साठ रुपये की तीनों आईसी पड़ेंगी।
FM mode.
देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई या छोटी सी जानकारी भी पसंद आई तो लाइक करके शेयर कर लेना। Thank you.